नमस्कार दोस्तों, मैं vikas स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे channel helping hand forever पर। दोस्तों, Som Distilleries and Breweries Limited ये कंपनी अपना Rights Issue लेकर आ रही है और इसके लिए इन्होंने record date भी फिक्स कर दी है और देखते हैं कि ये Rights Issue कब ओपन होने जा रहा है। तो अगर हम यहाँ पर पहले रेशो देखें कि क्या रेशो रखा है कंपनी ने राइट एंटाइटलमेंट्स अलॉटमेंट के लिए, तो जो रेशो रखा है वो ten is to two hundred and eleven का है। इसका मतलब कि हर 211 शेयर पर आपको जो है 10 राइट एंटाइटलमेंट्स अलॉट होंगे। तो अगर आप record date तक इसके शेयर होल्ड करते हैं तो आपको हर 211 शेयर पर 10 राइट एंटाइटलमेंट्स अलॉट होंगे और record date जो रखी गई है वो 14 अप्रैल 2023 की रखी गई है। और ये जो राइट एंटाइटलमेंट्स आपको क्रेडिट होंगे वो हो जाएंगे 25 अप्रैल 2023 तक। अब यहाँ पर एक चीज़ आती है कि क्योंकि रेशो जो रखा गया है वो ten is to two hundred and eleven का रखा गया है, 211 का, तो हर 211 पे 10 राइट एंटाइटलमेंट्स अलॉट होंगे। तो यहाँ पर एक सवाल आता है कि उनका क्या होगा जिनके पास 211 से कम शेयर हैं। तो यहाँ पर अगर मैं कम, जो कंपनी का लेटर ऑफ ऑफर है उसके द्वारा जो मेरी अंडरस्टैंडिंग आती है वो ये है कि कंपनी ने वहाँ, कंपनी ने वहाँ पर मेंशन किया है कि हर 22 शेयर पर, अगर 22 शेयर है मिनिमम, तो हर 22 शेयर पर एक फ्रैक्शनल राइट एंटाइटलमेंट्स मिलेगा। तो फिर 22 के मल्टीपल पे, यानी कि अगर आपके पास 22 है तो एक फ्रैक्शनल राइट entitlement मिल जाएगा आपको, 44 है तो 2, पर अगर आपके पास 50 है तब भी 2 ही मिलेंगे। तो हर 22 शेयर्स के मल्टीपल पर फ्रैक्शनल राइट एंटाइटलमेंट्स यहाँ पर देगी कंपनी। बट अगर आपके पास 22 शेयर से कम है तो जो आपका फ्रैक्शनल एंटाइटलमेंट है उसको कंपनी इग्नोर कर देगी। बट यहाँ पे भी उन्होंने कहा है कि अगर सेम इन्वेस्टर पिछले Rights Issue में भी अगर इग्नोर किए गए हैं फ्रैक्शनल राइट entitlement से, तो उन्हें इस बार जो है अलॉटमेंट किया जा सकता है राइट एंटाइटलमेंट्स का। तो ये डाउट आपका क्लियर हो गया होगा मेरे ख्याल से। चलिए अब देखते हैं कि जो क्रेडिट तो हो जाएंगे 25 तारीख तक, अब ये Rights Issue ओपन कब होगा? तो ये Rights Issue ओपन होगा 26 अप्रैल 2023 को और ये क्लोज होगा 11 मई 2023 को। तो ऐसे एलिजिबल इन्वेस्टर जो इस Rights Issue के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो 26 अप्रैल से लेकर 11 मई तक जो है इस Rights Issue के लिए अप्लाई कर सकते हैं, राइट शेयर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जैसे ही Rights Issue ओपन होता है उसी डेट से जो है राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग भी स्टार्ट हो जाती है। तो राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग की जो लास्ट डेट रहेगी वो है 8 मई 2023 की। तो 26 अप्रैल से लेकर 8 मई तक जो है राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग चलेगी। और जो ऑन मार्केट रिनंसिएशन होता है, यानी कि जब राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग, ट्रेडिंग चालू होती है, तो यहाँ पर एक चीज़ बहुत सावधानी से ध्यान में रखें कि ये जो राइट एंटाइटलमेंट्स होते हैं जो, जो कि।
एलिजिबल इन्वेस्टर्स को अलॉट हुए हैं या फिर अगर आप सेकेंडरी मार्केट से इन्हें खरीदते हैं, ये टेम्परेरी लिस्टेड सिक्योरिटीज़ होते हैं। आपने अगर इन्हें खरीदा है या आपको अलॉट हुए हैं तो आपको इन्हें अप्लाई करना होगा या तो एसबा के थ्रू, ऑनलाइन एसबा के थ्रू अपनी नेट बैंकिंग का यूज़ करके, या फिर आप किसी भी सेल्फ सर्टिफाइड सिंडिकेट बैंक में जाकर फिजिकल एसबा का फॉर्म भर के आप जो है अपने राइट एंटाइटलमेंट्स जितने भी आप एलिजिबल हैं उतने राइट शेयर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं इशू प्राइस पे करके। तो अब यहाँ पर इस Rights Issue का जो इशू प्राइस रखा है वो है एक सौ चालीस रुपये पर शेयर का। जी हाँ, तो जब आप एप्लीकेशन करेंगे तो हर राइट शेयर्स पर आपको एक सौ चालीस रुपये पे करना होगा। अब बात करते हैं कि यहाँ पर जिन्होंने अप्लाई कर दिया है उनको अलॉटमेंट कब तक हो जाएगा राइट शेयर्स के लिए। तो अलॉटमेंट की जो टेंटेटिव डेट है अभी वो है 19 मई 2023 की। और ये जो शेयर है, यानी कि अगर आपने अप्लाई कर दिया है, अलॉटमेंट भी हो गया है, तो जो क्रेडिट होंगे आपके आपके जो डीमेट अकाउंट में वो होंगे 23 मई 2023 तक की ये जो है एक्सपेक्टेड डेट है। और ये राइट शेयर लिस्टिंग कब हो जाएगी इनकी, तो ये लिस्टिंग हो जाएगी 29 मई 2023 को ये राइट शेयर जो है वो लिस्ट हो जाएंगे। ये अभी तक का ऐसा शेड्यूल है, कंपनी अगर चाहे तो इसमें चेंजेस कर सकती है, अगर ऐसा होता है तो उसके रिगार्डिंग आपको अपडेट कर दिया जाएगा। अब बात करते हैं स्टॉक का करंट मार्केट प्राइस देखें तो वो अभी एक सौ पचपन रुपये दस पैसे का चल रहा है और इशू प्राइस जो है वो एक सौ चालीस रुपये का रखा गया है। तो देखें तो अभी फ़िलहाल में पंद्रह रुपये दस पैसे का हमें डिस्काउंट देखने को मिलता है, बट क्योंकि ये अभी एक्स राइट होगा और उसके बाद जो हमें एक्चुअल प्राइस पता चलेगा, तो जब ये इशू ओपन होगा उसके एक दिन पहले इस पर और अपडेट दूंगा और हम वहां पर बात करेंगे कि जो इसके राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग होने वाली है उसका एक फेयर प्राइस क्या मिल-, निकल कर आता है और एक क्या स्ट्रेटेजी यहाँ पर इन्वेस्टर देख की तरफ से देखने को मिल सकता है। तो अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। Thank you.